हाँ रोटेशन तो तब होता जब ये स्माइली का नीचे की तरफ़ इसका ये है माउथ है, ये माउथ या तो ऊपर चला जाता, अगर ऐसा हो जाता माउथ ऊपर चला गया, ठीक है, ऐसा हो जाता, तब ये रोटेट करता क्या? अभी तो सिंपली ट्रांसलेट कर रहा है क्या ये इसके लॉन्ग इस लाइन के लॉन्ग इस सर्कल के लॉन्ग सिर्फ़ ट्रांसलेट कर रहा है, देखो, है ना, हमेशा इसका फेस का ये जो आँख है, सब सारे मतलब जो इसका पोजीशन रोटेट होता है ये तो क्या हो जाता?
Yes sir.
इधर आ जाता आँख इसका, इधर आ जाता इसका मुँह क्या, ऐसा हो जाता? बट ऐसा तो नहीं हो रहा है, ये सिंपली ट्रांसलेट हो रहा है क्या?
Yes sir.
कोई तुमको कंफ्यूज कर सकता है, दिखा देगा कि रोटेट हो रहा है, बट एक्चुअली रोटेट नहीं हो रहा है। क्यों? देख लो डिस्प्लेसमेंट सब पार्टिकल का सेम ही होगा, है ना? अगर तुम देखो इसका डिस्प्लेसमेंट, आँख का डिस्प्लेसमेंट देखो, दोनों आँख का सेम हो रहा है क्या? बात समझ में आया? देखो मैं इसको मिटा रहा हूँ,
Yes.
कहीं भी जा रहा है ये, आवाज रिपीट हो रहा है ना, मैं इसको ग्रीन से करता हूँ। देखो तो इस वाले का मैं इस वाले आई का ले रहा हूँ, ये डिस्प्लेसमेंट स्ट्रेट लाइन नहीं हुआ, ये डिस्प्लेसमेंट ले रहा हूं मैं इस आई का और इस आई का सेम है क्या डिस्प्लेसमेंट? देखो तो सेम होंगे, ये थोड़ा सा इधर है तो थोड़ा सा ऊपर चला गया ये, है ना, ये डिस्प्लेसमेंट दोनों क्या है, सेम है क्या?
Same.
Same है। इस केस में देखो तो जरा, इस आई का डिस्प्लेसमेंट कहाँ हो गया, इधर क्या ये वाला है, और इस आई का क्या है, सेम लेवल पे, थोड़ा दिक्कत होगा देखने में, सेम है डिस्प्लेसमेंट क्या, ये भी है ना,
Yes sir.
Yes sir.
Displacement same है, यानी क्या हो गया ये, ये सिंपली ट्रांसलेट कर रहा है, इसमें कोई रोटेशन नहीं है। बात समझ में आ गया? रोटेशन होने क्या होता, ये स्माइली का फेस भी अगर उल्टा पुल्टा होते रहता, माउथ कभी ऊपर जाता, माउथ कभी नीचे आता, आंख कभी ऊपर जाता, आंख कभी नीचे आता, तब क्या होता, तब ये ट्रांसलेट होता और इसके बीच का डिस्टेंस भी चेंज हो जाता। देखो तो डिस्टेंस चेंज, डिस्प्लेसमेंट चेंज होगा कि नहीं, देखना एक बार। मैं रोटेट कर देता हूं इसको एक बार, कर दूं क्या रोटेट,
Yes sir.
इसको मैं रोटेट कर देता हूं थोड़ा सा, तो फेस ऊपर चला जाएगा, सॉरी इसका माउथ ऊपर चला गया और ये नीचे आ जाएगा क्या, अगर ऐसे कुछ रोटेशन हुआ तो ऐसा हो जाएगा, है ना। अब देखना जब ये रोटेट कर गया तो कौन आई कहाँ पे है, आई का हम दोनों रेड किए हैं तो उसको हम डिफरेंट कलर करते हैं आई को, ठीक है, क्योंकि पता नहीं चल पाएगा हम लोगों को कि कौन सा आई कहाँ गया है, है ना। चलो इसको एक बार देख लेते हैं सही से।
एक आई को मैं रेड ले लेता हूँ और एक को ब्लू आई ले लेता हूँ, ठीक है क्या? तो जब रोटेट करेगा तो रेड वाला किधर होगा? इधर। मैं इसको ऐसे रोटेट कर रहा हूँ इस तरह से, एंटी क्लॉकवाइज, तो रेड वाला आई इधर आ जाएगा, ब्लू वाला इधर क्या?
Yes sir.
सही है, ब्लू वाला इधर आ जाएगा, है ना? देखो तो डिस्प्लेसमेंट सेम हुआ क्या? ब्लू वाला ब्लू वाला का डिस्प्लेसमेंट और रेड वाला का डिस्प्लेसमेंट सेम है क्या? देखो तो
No sir.
नहीं होगा सेम, पैरेलल पैरेलल ही नहीं हुआ। डिस्प्लेसमेंट सेम होने के लिए क्या होना चाहिए? दोनों पैरेलल होने चाहिए क्या, है ना? या तो ओवरलैप होना चाहिए, या तो ओवरलैप होना चाहिए, या दोनों के बीच का डिस्टेंस सेम होना चाहिए।
Yes sir.
ये तो कट ही कर दिया। कट करने का क्या मतलब है कि डायरेक्शन डिफरेंट हो गया तभी तो कट करेगा। बात समझ में आया? तो ये रोटेट कर रहा है इसलिए ऐसा हो रहा है, ठीक है क्या? डिस्प्लेसमेंट सेम नहीं है। सबको फील आ गया?
Yes sir.
Yes sir.
चलो, तो ये सारी चीजें हम लोग रोटेशन में देखेंगे, तो यहाँ से सारा आइडिया रहेगा तो हम लोग को सब कुछ आसानी से समझ में आएगा। अब नेक्स्ट हेडिंग देना, इसको कंक्लूड कर देता हूँ, जो भी पॉइंट लिखाया हूँ मैं उसको एक बार कंक्लूड कर देता हूँ। कंक्लूजन में लिख लेना, कंक्लूजन, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बस ये भी ध्यान में रहे हमारा काम हो जाएगा। In pure, in pure translation, in pure translation motion, motion of a rigid body, rigid body, every point, every point undergoes, undergoes equal displacement क्या? Equal dis, equal displacement in a given interval, given interval, ठीक है। चलो क्लियर है सबको?
Yes.
Yes sir.
Next, अब हेडिंग देना pure rotatory motion, pure,
Sir नहीं लिखे थे पर प्रैक्टिकल।
सर लास्ट लाइन लिख रहा था सर।
अच्छा ठीक है लिखो।
Done sir.
हो गया? चल। नेक्स्ट लिखना pure rotatory motion pure rotatory motion pure rotatory motion हम लोगों ने अभी देखा डिस्प्लेसमेंट इक्वल होगा। किसमें? जब वो प्योर ट्रांसलेशन में होगा या ट्रांसलेट प्योर ट्रांसलेशन में होगा तो क्या होगा? डिस्प्लेसमेंट सारे पॉइंट्स का इक्वल होगा क्या? है ना?
Yes sir.
Yes sir.
अगर कोई सिंपली बोल रहा है डिस्प्लेसमेंट इसका ये मतलब है कि उसके आगे लीनियर वर्ड जुड़ा हुआ है जो कि साइलेंट है। ठीक है क्या? डिस्प्लेसमेंट मतलब क्या? लीनियर डिस्प्लेसमेंट की बात कर रहा है, अगर उसने लीनियर नहीं लिखा है तो। सिंपली क्या लिख दिया उसने? सिंपली डिस्प्लेसमेंट लिख दिया उसने। Displacement of a body is five metre ऐसा लिख दिया उसने। इसका मतलब क्या बताना चाह रहा है? लीनियर डिस्प्लेसमेंट फाइव मीटर है। ठीक है क्या? उसको अगर एग्जैक्टली एकदम Correctly लिखना है उसको तो लीनियर लिखना पड़ेगा यहाँ पे उसको।
Yes sir.
ठीक है? बट अगर उसने नहीं लिखा डिस्प्लेसमेंट के आगे मतलब कोई लीनियर बता रहा है। लेकिन एंगुलर डिस्प्लेसमेंट को उसके आगे एंगल लिखना ही पड़ता है। एंगुलर डिस्प्लेसमेंट का मतलब क्या होता है? जैसे हमने हमने एंगल के बारे में पढ़ा है कि कोई सर्कल है, ठीक है, ये सर्कल है, और यहाँ से मैं इस पॉइंट से ए पॉइंट से मैं बी पॉइंट पे गया। इसके लिए कुछ एंगल हमको चलना पड़ेगा, ये थीटा एंगल चलना पड़ा हमको मान लो, ठीक है।
Yes sir.
तो ये जो है, इसका डिस्प्लेसमेंट जो होगा लीनियर डिस्प्लेसमेंट क्या लीनियर डिस्प्लेसमेंट ये होगा? इस पॉइंट को ज्वाइन कर देंगे, है ना? रेड वाला क्या हो गया? That is linear linear displacement linear linear displacement और सिंपली डिस्प्लेसमेंट ठीक है? ये रेड वाला लाइन अच्छा ये ब्लू वाला लाइन जो है वो क्या है? डिस्टेंस है क्या? ब्लू वाला लाइन क्या है? डिस्टेंस है। अगर कोई पार्टिकल ए से बी गया है तो ये लाइन ये कर्व ये डिस्टेंस है क्या? देखो तो।
Yes sir.
Distance covered by जो भी पार्टिकल डिस्टेंस में लिख रहा हूँ सिंपली और इस थीटा को हम लोग क्या बोलते हैं? एंगुलर डिस्प्लेसमेंट एंगुलर डिस्प्लेसमेंट ठीक है? अगर डिस्प्लेसमेंट के आगे एंगुलर नहीं लगा हुआ है, यानी कि वो लीनियर डिस्प्लेसमेंट की बात कर रहा है, जब भी एंगुलर डिस्प्लेसमेंट की बात करेगा, वो आगे एंगुलर लगाएगा ही लगाएगा। ठीक है क्या? ये कल्चर है। ठीक है? तो डिस्प्लेसमेंट अगर डिस्प्लेसमेंट की बात कर रहा है वो तो मतलब कि अगर सेम डिस्प्लेसमेंट है तो क्या होगा? प्योर ट्रांसलेशन होगा क्या? अगर सारे रिजिड बॉडी के सारे पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट सेम है तो क्या हो जाएगा? प्योर ट्रांसलेशन में हो जाएगा। ठीक है?
क्लियर यहाँ तक? उसके बाद अगर किसी बॉडी का एंगुलर डिस्प्लेसमेंट सेम हो दैट इज़ थीटा सारे पार्टिकल्स का एंगुलर डिस्प्लेसमेंट एक ही हो तो उसको किसमें बोलेंगे हम लोग? उसको बोलेंगे हम लोग प्योर रोटेटरी मोशन में बोलेंगे। बात समझ में आ गया सबको? यस और नो जैसे मैं मान लो मेरे पास एक ऐसा कुछ, इसको मैं मिटा देता हूँ, मिटाऊँ क्या इसको?
Yes sir.
नहीं, आगे चलते हैं। मान लो मेरे पास कुछ इस शेप का एक बॉडी है, इस शेप का मेरे पास एक बॉडी है, ठीक है? अब मैं क्या करता हूँ, इस पॉइंट के अबाउट इसको मैं घुमा रहा हूँ, ऐसे। किस पॉइंट के अबाउट? इस, इसको पिन कर दिया हूँ मैं, यहाँ से कील में डाल के इसको पिन कर दिया हूँ। ये क्या है? पिन पॉइंट है। मैं इसको पिन कर दिया हूँ यहाँ पे, ठीक है क्या? अब मैं इसको घुमा रहा हूँ ऐसे ओमेगा से, और मैं इसको कलर कर देता हूँ। एक पॉइंट को मैं इस पॉइंट को कलर कर दिया, ठीक है, रेड से। इस पॉइंट को कलर कर दिया मैंने ब्लू से, ग्रीन से, और इस पॉइंट को मैंने कलर कर दिया ब्लैक से, ठीक है। और जब मैं रोटेट करूँगा तो कुछ ये कैसा बन जाएगा, थोड़ा सा बनाना मुश्किल होगा, ठीक है। मैंने रोटेट किया इसको, सेम बॉडी रहेगा ये, ठीक है। ऐसा हो जाएगा क्या? बन गया, सही बना है क्या?
Yes.
चलो, तो ये इस पोजीशन में आ गया कुछ टाइम के बाद। ये क्या है? At position at position at t is equal to at t is equal to zero, और ये क्या हो जाएगा? Position at time is equal to t, किसी टाइम टी पे ये पोजीशन है और ओमेगा से रोटेट कर गया। तो देखो तो ब्लैक वाला पॉइंट यहाँ पे आ गया होगा, ठीक है, ग्रीन वाला पॉइंट यहाँ आ गया होगा क्या ये, और रेड वाला पॉइंट कहाँ गया होगा? यहाँ पे कहीं, ठीक है। सारे के सारे जो एंगल रोटेट करेंगे, अगर ये एंगल रोटेट किया जितना, क्या सारे उतना ही एंगल से रोटेट करेंगे?
No sir.
नहीं करेंगे रोटेट सेम एंगल से, क्यों?
Yes sir.
अगर ये रिजिड बॉडी है तो किसी दो पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस चेंज होगा क्या? देखो ना, मान लो मेरे पास फैन है एक, ठीक है, फैन का ब्लेड ऐसा होता है क्या? ठीक है, ये फैन है, फ़ैन का मोशन प्योर रोटेशन होता है। इसके अबाउट ये घूम रहा है, इसके अबाउट ये घूम रहा है, ठीक है। इसमें देख लो, अगर मैं इस पॉइंट की बात करूँ और मैं इस पॉइंट की बात करूँ, इस ब्राउन वाले पॉइंट की बात करूँ, अगर ये एंगल थीटा से घूमेगा तो क्या ये भी उसी टाइम पे थीटा एंगल से घूम जाएगा क्या? हाँ, अगर ऐसा नहीं होगा अगर, तो मतलब या तो इसके बीच का डिस्टेंस बढ़ जाएगा या डिस्टेंस घट जाएगा क्या, है ना।
Yes sir.
मान लो कि ये ज्यादा चल गया, ये थीटा से ज्यादा चल गया, मान लो ये फाइव डिग्री से घुमा, तुमने घुमाया तो थीटा इज इक्वल टू ये फाइव था और ये वाला घूम गया theta is equal to eight degree से, theta is equal to eight degree से। तो अब सेम है क्या? नहीं, तो इनके बीच का डिस्टेंस चेंज हो जाएगा क्या? नहीं, Fan क्या होगा, फैन में कुछ डिफॉर्मेशन आ जाएगा तभी ऐसा होगा।
Yes sir. Yes sir.
फैन डिफॉर्म करता है क्या चलते समय? नहीं करता है, है ना।
No sir.
तो उसका क्या होता है, हर पॉइंट का एंगुलर डिस्प्लेसमेंट क्या है, सेम होगा। हर एक पॉइंट का एंगुलर डिस्प्लेसमेंट सेम होगा, ठीक है, प्योर रोटेशन में। अगर ये पॉइंट घूम रहा है किस एंगल से, थीटा एंगल से अगर ये पॉइंट घूम रहा है तो इस पे यहाँ पे भी जो पॉइंट, कहीं कोई भी पॉइंट ले लो, सारे के सारे पॉइंट सेम एंगल से ही रोटेट करेंगे अगर ये रिजिड बॉडी है तो। अगर ये रिजिड बॉडी नहीं होगा तो हो सकता है कि ना करे सेम एंगल से रोटेट। बात समझ में आया? अगर ये रिजिड बॉडी होगा तो दो पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस चेंज नहीं होगा, तो अगर ये थीटा से मूव करेगा तो इसको भी थीटा से मूव करना ही पड़ेगा। क्लियर है सबको? तो इन सारे का, इसमें जो मैंने ड्रॉ किया है, इन सारे का एंगुलर डिस्प्लेसमेंट सेम होगा क्या?
Yes sir.
जो एंगल से ये घूमेगा, ठीक है, सारे के सारे पॉइंट्स का सेम एंगुलर डिस्प्लेसमेंट होगा। बात समझ में आ गया सबको?
Yes sir.
अच्छा एक बात बताओ, जो भी पॉइंट्स, सारे के सारे पॉइंट्स एक सर्कल पे चल रहे हैं क्या? देखो तो, अगर ये इसके बाद घूम रहा है तो देखो ना, green, Green वाला पॉइंट भी एक सर्कल पे चलेगा, है ना।
Yes sir.
अगर एक कलर कर दो तुम किसी पॉइंट को, किसी बॉडी में एक पॉइंट को कलर कर दो और इसको रोटेट करा दो, तो क्या सर्कल में चलने लगता है? ये सर्कल में चलेगा।
Yes sir.
क्या सारे के सारे पॉइंट सर्कल में चलेंगे? देखो तो, है ना, ये ब्लैक वाला ब्लैक वाले सर्कल पे चलेगा।
Yes sir.
सारे के सारे पॉइंट अगर प्योर रोटेशन में है तो उस बॉडी में जितने भी पॉइंट होंगे वो सारे के सारे पॉइंट किस पे चलेंगे? सर्कल पे चलेंगे। वो सारे जो भी कलर करूँगा मैं, सारे के सारे कलर एक सर्कल पे चलेंगे, ठीक है। अच्छा देखो तो सर्कल का सेंटर क्या है जरा बताओ तो।
Pin.
Pin हो गया क्या सेंटर? यानी कि जिस पॉइंट के अबाउट घूम रहा है वही है सेंटर क्या, है ना? सारे के सारे पॉइंट का सेंटर क्या हो गया? पिन हो गया क्या, है ना? तो इस पिन से जो एक्सिस पास करेगा, जो लाइन इस पिन से पास करता है, उसी को हम लोग बोलते हैं एक्सिस ऑफ रोटेशन।
Yes sir.
क्या बोलते हैं इसको? ये हो गया क्या मेरा एक्सिस ऑफ रोटेशन। ये पिन होगा ना एक एक्सिस, ठीक है, ये हो गया एक्सिस ऑफ रोटेशन। तो क्या बोल सकते हैं एक्सिस ऑफ रोटेशन एक ऐसा पॉइंट है, एक ऐसे पॉइंट का कलेक्शन है जिसका जो भी सर्कल पे जो पार्टिकल मूव करेगा उन सारे के सारे सर्कल्स का सेंटर उस लाइन पे होगा।
Yes sir.
True और फॉल्स? ये तो मैंने टू डी बॉडी बना दिया है इसलिए तुमको ऐसा एक पॉइंट दिख रहा है ये, बट एक्सिस ऑफ रोटेशन का मतलब ये हुआ, मान लो कोई रिजिड बॉडी तुमने ऐसा ले लिया, जो जैसा मैंने पहले केस में लिया था, ये रिजिड बॉडी मैंने ले लिया, तो क्या होगा कि ये वाला पॉइंट, मैं इस पॉइंट के बारे में, रेड वाला पॉइंट एक सर्कल पे चलेगा क्या? अगर प्योर रोटेशन में है तो ये सर्कल में चलेगा ये पॉइंट, है ना?
Yes sir.
सारे के सारे पॉइंट सर्कल में चलेंगे। ये सर्कल में चल रहा है, ये ब्लू लेते हैं हम एक ब्लू पॉइंट, ठीक है, ये भी सर्कल में चलेगा क्या? ठीक है, ये भी सर्कल में चलेगा। ये मैंने ए लिया है, ये मैंने बी लिया है, ये भी किसमें चलेगा? ये भी सर्कल में चलेगा, ठीक है। और मैं एक और पॉइंट ले लेता हूँ सी ग्रीन का, एक मैं ये सी पॉइंट ले लेता हूँ, ये भी किसमें चलेगा? सर्कल में चलेगा, ठीक है। क्या उस सर्कल का सेंटर यही एक, ये पॉइंट ऑफ रोटेशन होगा क्या? उस, उस इस पॉइंट का ये पॉइंट ऑफ रोटेशन है जो सेंटर होगा, है ना? देखो ना, जो सेंटर है वही पॉइंट ऑफ रोटेशन है क्या? इसी के बाद रोटेट कर रहा है।
Yes sir.
Blue वाले का भी सर्कल का सेंटर पॉइंट ऑफ रोटेशन होगा, है ना? ये भी पॉइंट ऑफ रोटेशन होगा। और रेड वाले का भी सेंटर क्या होगा? पॉइंट ऑफ रोटेशन होगा। अगर तुम इन सबको कनेक्ट करोगे ना, इस सारे लाइंस को अगर तुम कनेक्ट करोगे तो पता है क्या मिलेगा तुमको? तुमको स्ट्रेट लाइन मिलेगा एक। बात समझ में आया क्या? तुमको ये एक स्ट्रेट लाइन मिल जाएगा। यही क्या है? Axis of, axis of rotation है। तो अगर तुमको एक्सिस ऑफ रोटेशन निकालना है तो सिंपली क्या कर दो, दो पॉइंट को कलर कर दो, उसका सेंटर निकाल लो, ठीक है। दो पॉइंट को कलर कर दो, उन दोनों का सेंटर निकाल लो और उन दोनों सेंटर को कनेक्ट कर देंगे तो क्या हमारा एक्सिस ऑफ रोटेशन मिल जाएगा,
Yes sir.
ठीक है। और वो एक्सिस ऑफ रोटेशन क्या है, किसी भी पॉइंट को ले लो तुम, उस पे, उस पे किसी भी पॉइंट को ले लो, जिस सर्कल में मूव करेगा वो उसका सेंटर कहाँ लाई करेगा, उसका सेंटर कहाँ लाई करेगा? उसी एक्सिस ऑफ़ रोटेशन पे क्या? यस और नो?
Yes sir.
ठीक है, अगर तुमसे कोई क्वेश्चन पूछे कल को ऐसा, एक रिजिड बॉडी है, एक रिजिड बॉडी है, ठीक है, और इसका एक्सिस ऑफ़ रोटेशन, इसका एक्सिस रोटेशन नहीं दे रहा है, ये रिजिड बॉडी है और बोल दिया कि इसमें एक पार्टिकल है जो इस सर्कल पे चल रहा है। किस सर्कल पे? इस सर्कल पे चल रहा है पार्टिकल, और इसका सेंटर ये वाला है। और तुमसे दूसरा पार्टिकल, दूसरा बोल दिया कि ये जो है ना दूसरा पार्टिकल है इसके ऊपर, इसमें ब्लू कर रहा हूं, ब्लू वाला पार्टिकल है और वो इस सर्कल पे चल रहा है, ठीक है, क्या ऐसे चल रहा है, ठीक है, इस सर्कल पे चल रहा है। तो, तो बताओ कि ये जो पार्टिकल है ये जिस सर्कल पे चल रहा है उसका सेंटर कहाँ है? इस पार्टिकल का जिस भी सर्कल पे ये पार्टिकल चल रहा है उसका सेंटर कहाँ है, ऐसा तुमसे पूछ देगा, ठीक है। तो क्या करेंगे, ये रिजिड बॉडी है, प्योर रोटेशन में दिया हुआ है, इसका मतलब क्या है कि अगर मैं इन दोनों लाइन को कनेक्ट कर दूं, इन दोनों लाइन को अगर मैं कनेक्ट कर दूं तो क्या यही एक्सिस ऑफ रोटेशन होगा,
Yes sir.
है ना, यही एक्सिस ऑफ रोटेशन हो गया। अब ये एक्सिस ऑफ रोटेशन हो गया तो जो भी सर्कल, जो भी पॉइंट इस पे मूव कर रहे होंगे सर्कल में, सबके सर्कल का सेंटर किस पे होगा, इसी लाइन पे होगा क्या, है ना, इसी लाइन पे होगा, यस और नो।
Yes sir.
तो मैं क्या करूंगा, इस पॉइंट से इसके ऊपर परपेंडिकुलर डाल दूंगा और जो हमको पॉइंट मिलेगा यही इस सर्कल का सेंटर होगा क्या, इस सर्कल पे मूव करेगा क्या, है ना, और ये किस सर्कल पे मूव करेगा, ये इस सर्कल पे मूव करेगा। देखो तो ये सर्कल बॉडी से बाहर चला जा रहा है, ऐसा हो सकता है क्या? हाँ, तो बाहर चला गया बॉडी से, कैसे नहीं हो सकता है ये?
No sir.
अगर ये ऐसे घूम के आया होगा तो यहाँ से गया होगा, अभी यहाँ पे है, पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल है क्या?
है sir yes.
Yes और नो, फील आ रहा है ये कैसे पॉसिबल है? ये मान लो घूम के इमेज बनाने में थोड़ा सा हमको दिक्कत हो रहा है, चलो एक यूट्यूब पे वीडियो खोज लेते हैं, कहीं मिल जाए, अब तो टाइम नहीं हमारे पास, कल हम इसको, इसके वीडियो को दिखाएंगे कैसे हम बोल रहे हैं कि बाहर है। एक बार सोच के देखो कि बाहर जाया कि नहीं, ये ऐसे घूमेगा ये मान लो, तो इधर से एक्सिस के इधर कम डिस्टेंस है, देखो ना एक्सिस के इधर कम डिस्टेंस, इधर ज्यादा डिस्टेंस बॉडी है क्या, बहुत दूर तक है इधर, है ना।
Yes
तो जो भी बॉडी हम लोग यहाँ पे लेंगे उसका सर्कल तो बाहर जाएगा ही जाएगा। बात समझ में आ रहा है?
yes sir जाएगा।
जाएगा ना बाहर, फील आ गया सबको कैसे जाएगा बाहर ये? अगर मान लो इक्वल डिस्टेंस होता, कोई अगर इक्वल बॉडी एकदम
Yes sir.
यूनिफॉर्म बॉडी होता और एकदम बीचों बीच एक्सिस पास करता, तब तो बाहर नहीं जाता, है ना? तब तो बाहर नहीं जाता। लेकिन अगर इस एक्सिस के अबाउट रोटेट करेगा ये, इसको सिंपली समझो ऐसे, इस एक्सिस के अबाउट में रोटेट करा दूँ, रेड वाले एक्सिस के अबाउट, तो क्या जो सर्कल बनेगा इस वाले एक्सिस के अबाउट रोटेट करा दूँ, तो मैं इस पॉइंट का सर्कल बनाऊँगा अगर, तो क्या बन जाएगा, बाहर चला जाएगा क्या ये? देखो तो ऐसा सर्कल बनेगा उस पॉइंट का,
Yes sir.
और उसका एक्सिस रोटेशन क्या होगा, ये होगा, ये वाला एक्सिस रोटेशन है और इस सर्कल का सेंटर है, तो बाहर चला जाएगा क्या ये, है ना?
Yes sir.
ठीक है, तो एक्सिस अगर सिमेट्रिक होगा तब बाहर नहीं जाएगा, लेकिन अगर एक्सिस सिमेट्रिक नहीं होगा, मास डिस्ट्रीब्यूशन एक्सिस के आसपास जो मास डिस्ट्रीब्यूशन इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं होंगे, तब बाहर जा सकता है। ठीक है, तो एक्सिस ऑफ रोटेशन निकाल सकते हो तुम लोग, यस और no?
Yes sir.
Axis rotation क्या होता है? अगर प्योर रोटेशन में है तो जो दो सर्कल को चूज करेंगे हम लोग, दो पॉइंट को कलर कर देंगे, वो जिस सर्कल पे चलेगा उसका सेंटर निकाल लेंगे, ठीक है, उन दोनों सेंटर को कनेक्ट कर देंगे, वही हमारा होगा एक्सिस ऑफ रोटेशन। ठीक है, और बाकी सारे के सारे सर्कल जो उसमें बनेंगे, सारे के सारे जो पॉइंट मूव करे सर्कल में, जो सर्कल बनेंगे, उन सारे सर्कल का सेंटर उसी एक्सिस पे होगा। बात समझ में आ गया सबको?
Yes sir.
Yes sir.
तो हम लोग इसको लिख लेते हैं जल्दी जल्दी से, ठीक है, पाँच मिनट में। ये वाला फोटो बनाना तुम, ये वाला फोटो बनाना, ये वाला इधर वाला, इसका स्नैपशॉट ले लेना और आसपास में जगह छोड़ना, तो इस सबका एग्जाम्पल लिख के बना लेना फोटो, ठीक है। लेकिन ये अभी फोटो बनाओ, इसमें लिख देना ये पाथ ऑफ क्या है, path of A, path of A, इसमें लिख देना ये क्या है, path of, path of B, इसमें लिख देना path of, path of C. तुम लोग बस क्लास को कंटिन्यू कर लो एंड तुम्हारा फिजिक्स का क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ये गारंटी है। बस क्लास कंटिन्यू कर लो सारे के सारे, ठीक है।
Sir done.
हो गया फिगर डन। लिखना इसमें First point, motion of a rigid body, motion, motion of a rigid body, rigid body is said to be, said to be pure rotatory, pure rotatory, pure rotatory when each point of, when each point, when each point of body, each point of body travels, travels over circular path, circular path, travels over circular path as shown in figure, as shown in figure. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट लिखना एक्सिस ऑफ रोटेशन के बारे में। Axis of rotation, axis of rotation इसके बारे में लिखना। In pure rotation, in pure rotation of a rigid body, of a rigid body, of a rigid body, the center of the center, the center of circular path, circular path, circular paths of different point, of, of different point, of different point lie on the straight line, lie on the straight line. Clear है? This line is called full stop. This line is called, this line is called axis of, axis of rotation, axis of rotation. Next, point on rigid body, point on rigid body, rigid body lying, point on rigid body lying on axis of rotation. अच्छा, जो पॉइंट एक्सिस ऑफ रोटेशन पे होंगे क्या वो मूव करेंगे? देखो तो ये पॉइंट्स मूव करेंगे क्या जो एक्सिस ऑफ रोटेशन पे होंगे? यस और नो? देखो तो ये एक्सिस ऑफ रोटेशन पे था पिन पॉइंट, ये मूव करेगा क्या?
No.
No sir.
नहीं मूव करेगा। तो क्या बोलेंगे, जो एक्सिस ऑफ़ रोटेशन पर जो भी पॉइंट्स होंगे वो सारे के सारे रेस्ट में होंगे क्या? Axis of rotation are at rest, are at rest.
Yes.
बस ये हो गया हमारा क्या है प्योर ट्रांसलेशन, क्या है प्योर रोटेशन। हम लोग इसके बारे में, प्योर रोटेशन के बारे में हम लोग रोटेशन चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। जिस तरह का जैसे हम लोग डिस्कस किया है, जो भी डिस्प्लेसमेंट है, जो भी सारी चीजें सेम होंगी, जो भी हम लोग प्योर ट्रांसलेटरी मोशन में पढ़ेंगे, सब की सब चीजें वहां पे भी सेम ही होंगी। बस हमको थीटा, जैसे यहाँ पे क्या था, डिस्प्लेसमेंट था, तो वहां क्या हो गया, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। क्या बात समझ में आया?
Yes.
तो यहाँ अगर वेलोसिटी होगा तो वहां एंगुलर वेलोसिटी आ जाएगा, सब में एंगल एंगल जुड़ जाएगा और चीजें एकदम सेम हो जाएगी। रोटेशन तुम्हारे लिए एकदम आसान हम बना देंगे, सिर्फ यही पढ़ा के, सिर्फ ट्रांसलेशन पढ़ाएंगे और रोटेशन तुम्हारे लिए अपने आप एकदम ईजी हो जाएगा, जो कि रोटेशन से लोग बहुत डर लगता है उनको, ठीक है। लोगों को लगता है क्या डर रोटेशन से? बट ये सारी बातें लोग ऐसा ही माहौल क्रिएट कर दिए फालतू का। आसान है, बहुत ही आसान है, क्योंकि ट्रांसलेशन के, ट्रांसलेशन में तुमको ज्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगा क्योंकि नया नया सीख रहे हो, बट रोटेशन में कोई एफर्ट ही नहीं लगाना पड़ेगा। बस वहां पे एंगल के आगे, डिस्प्लेसमेंट के आगे एंगुलर लगा देते हैं, वेलोसिटी के आगे एंगुलर लगा देते हैं, ठीक है, फोर्स के आगे एंगुलर फोर्स हो जाता है, टॉर्क, सब कुछ के आगे एंगल लग जाता है और कोई डिफरेंस नहीं है, सब कुछ सेम है, एनालिसिस वगैरह जैसे सब कुछ सेम है, ठीक है, बस नाम में डिफरेंस आ जाता है, ठीक है क्या, और तुम्हारे लिए बहुत आसान हो जाएगा जिस तरह से हम लोग ये चैप्टर पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज इतना ही रखते हैं, यहाँ तक कोई डाउट है किसी को?
No sir.
No sir.
तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे variable used in pure translatory motion. Pure translatory motion में जो भी वेरिएबल्स यूज्ड होते हैं, दैट इज जो पैरामीटर्स के बारे में हम लोग अभी बात कर रहे थे, इफेक्ट्स के बारे में, क्या क्या था वो, डिस्प्लेसमेंट था, वेलोसिटी था, डिस्टेंस था, ठीक है, एक्सेलरेशन था, इन सब चीजों के बारे में हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। और उसके लिए डिफरेंशिएशन का बहुत ज्यादा यूज है, इसलिए हो सकता है कि मैं डिफरेंशिएशन भी थोड़ा सा पढ़ाऊं पहले, उसके बाद फिर 10-15 मिनट डिफरेंशिएशन पढ़ेंगे, उसके बाद फिर इसको स्टार्ट करेंगे, ठीक है।
Yes sir.
Yes sir.
चलो, thank you everyone.
Thank you sir.
Yes sir.
Thank you sir.